अगर आपके पास Realme 5S है जिस्ट लाइक दीस तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूस्पुल होगा विकॉस आज की वीडियो में आपको ऐसे टॉप 5 टिप्स और ट्रिक्स पताऊंगा जिसका यूज आप अपने Realme 5S के साथ में कर सकते हैं विकॉस एक काफी यूजबल टिप्स है जो आप अपने डिली रूटिन लाइप में अपने Realme 5S के साथ में आपको एमड़ेसी बेसिस पे कही ना कही कभी ना कभी काम आने वाले टिप्स हैं तो अगर आपके पास लाप टॉप है तो आप अपने Realme 5S का यूजब करके अपने लाप टॉप को इसली कंट्रोल कर सकते हैं वेले जूब को टिप से बहुत ही यूजब कर सकते हैं तो इस प्रॉसस को आपको कम्पलीट करने के लिए प्ले स्टोर पे एक अप्लेकेशन है जिसको डाउनलोड करने की सरुवत होगी जिसका नाम है लेट साथ शोओ यू तो इस आपकेशन का नाम है इंफिनाईट मोड यि एक क्रेमोट चंट्रोल है जो लugen्त को मुबालत टॉप से connect करने का काम करता है तो यहां पी जो application है यह mobile के सासर आपको अपने PC में भी install करना होगा तो PC में install करने के लिए आपको simply इस application का जो नाम है infinite mode वो Google पे आपको search करना है तो टॉप में है इसका official website है website पर विजिट करके get started button पर क्लिक करके second number पर आपको इस windows में application डाउनलोड करने का option बिल जाएगा simply आपको यही सही इस application को डाउनलोड करना है तो simply उसके बाद आपको अपने PC में इस application को open कर लेना है उसके बाद आपको अपने realme 5S में इस application को open कर लेना है तो जैसी आप इसको open करेगे यह automatically scan होगा और आपके laptop का नम आपको यहाँ पर automatically देख जाएगा देन इसके बाद मेरे done किया confirm किया और यहाँ पर जो मेरा realme 5S है वो laptop से connect हो गया यहाँ पर आपको by default कई सारे option मिल जाते है as a controls के base पर जो default ही होता है इस application में तो example के तोर पर यहाँ पर मैं mouse का control य S में करूंगा जिस तरह किसे moment करूंगा सेम वैसा का वैसा laptop में जो arrow है वहाँ वहाँ पर moment करेगा you can see that तो इसी तरह किसे आप यहाँ पर इस application की help से इस feature की help से अपने realme 5S के help से आप इसलिए अपने laptop को control कर सकते हैं even operate कर सकते हैं आपको और भी सारे यहाँ पर keyboards and कई सारे options मिल जाता है as a controller के basis that you can use it so let's talk about the second tips that you can use with a realme 5S यहाँ पे अगर आपके पास इसका mouse है जिस तरह के साब mouse का use करते हैं अपने laptop को control करने के लिए even operate करने के लिए उसी तरह के से आप यहाँ पर इस mouse का use कर सकते हैं अपने realme 5S को control और even operate करने के लिए ते लेकिन आपको यहाँ पर एक OTG cable की जरुवत पड़ेगी विकास यह बहुत important है तो इसके बाद आपको जो mouse का जब port है वो आपको अपने OTG cable के port से connect करना है just like this then इसके बाद OTG का जो port है वो आपको आपको अपने realme 5S के charging port से connect करना है just like this then इसके बाद आपको अपने mobile के setting में जाके additional setting में जाके ज को आपको यहां से enable करना होगा workout शूरू करने के लिए that's it तो उसके बाद आपको जो mouse है वो आपके realme 5S के साथ में connect हो जाएगा और you can see that कि जो mouse का arrow है वो आपको यहां पर मिल जाता है लेकिन यहां पर आपको black color का arrow मिरेगा so that is a negative point but even that is used तो इसका यूज करके आप कोई भी application को open कर सकते है close कर सकते है swipe up कर सकते है down कर सकते है left कर सकते है right कर सकते है that's it so let's see the third feature that you can use with a realme 5S जिस तरीके से आप अपने mobile को अपने tv के साथ में connect करते है अगर आप अपने realme 5S के screen को live laptop में बड़ी screen पे देखना चाहते है तो ये feature आपके बहुत ही काम आएगा जिसका नाम है screen bearing का इस process को apply करने के लिए सबसे पहले आपको अपने laptop में छोटा सा setting करना पड़ेगा simply आपको system वाले option में जाके यहाँ पे आपको projection to this PC का option भी लेगा इस पे click करके आपको यहाँ पे first number पे available everywhere second number पे every time is connected requested यह दोनों select करना देने setting को यहाँ से on करना है उसके बाद play store से इस application को install करना है और यहाँ से setting को on करना है ताकि आपका जो discoverable वाला portion है वह start हो जाथा और आपके laptop का नाम आपको यहाँ पे दिख जाएगा then laptop में जो permission है वो accept कर लेना है और okay कर लेना है that's it तो उसके बाद आपका जो mobile है वो आपके laptop से connect हो जाएगा then इसके बाद यहाँ पे जो भी आप अपने realme 5S में देखेंगे वो same का same moment यहाँ पे आप laptop में बड़े screen पे देख पाएंगे और जैसा moment आप अपने mobile में करेंगे same वैसा का वैसा moment आपके laptop में आप बड़े screen पे देख पाएंगे इस feature का advantages यहाँ आपको तब मिलेगा जब आप यहाँ पे कोई movie प्ले करेंगे या तो जब आपको gaming प्ले करेंगे तो ऐसे cases में आप इस feature का use कर सकता है because बड़े screen पे आपको movie देखने का काफी अच्छा खासा आपको advantages मिल जाता है सो यहाँ पे आप देख सकते कि एक movie एक टाइ के पर यह वीडियो को में आप पर प्ले करता हो you can see that की same का same screen आप laptop में बड़े screen पे देख सकते it is very useful that you can use in your daily routine life with your any and white phone including realme 5s let's check out the fourth tips for realme 5s that you can use it यहाँ पे अगर आपका realme 5s को आपको charge करना है और आपके पस mobile का charge नहीं है तो ऐसे cases में आप अपने laptop का use करके भी अपने realme 5s को charge कर सकते हैं तो यहाँ पे इस process को complete करने के लिए आपको यहाँ पे जरूरत पड़ेगी एक USB केबल की तो जो USB port है वो आपको laptop की USB port से connect करना है यहाँ इस charging port को आपको अपने realme 5s के charging port से connect करना है तो अगर आप top site में देखते तो आपको यहाँ पे कोई भी charging का sign नहीं दिखते हैं लेकिन जैसे मैं इस port को यहाँ से connect करूँगा then top site में यहाँ पे जो mobile को charge करने का option आजाएगा then यहाँ पे top site में जो realme 5s वो यहाँ पे charge होना start हो जाएगा here you can see that well यह जो process है बहुत ही useful है लेकिन इसको daily return life में बिल्कुल भी apply नहीं करना है because इसे mobile के battery पे इसका बहुत ही negative impact पढ़ सकता है but yes अगर आपके वास mobile charges नहीं है charger नहीं और ऐसे cases में आप इसका यूज कर सकते हैं so let's see the fifth feature that you can use with a realme 5s यहाँ पे अगर आपके पास laptop नहीं है तो even आप किसी भी किसी के भी android का use करके आप अपने realme 5s को charge कर सकते हैं लेकिन आपके पास होना चाहिए एक OTG cable और एक USB cable उस currently situation में then उसके बाद जो आपका USB cable है वो आपको OTG cable के साथ में connect करना है just like this और जिस mobile का use करके आप realme 5s को charge करना चाहते हैं उसमें आपको OTG cable को connect करना है just like this then उसके बाद यहाँ पे जो USB port है वो आपको अपने जो charging port है वो आपको realme 5s के charging port से connect करना है और जैसी आप connect करेंगे यहाँ पे आपका realme 5s दूसरे android की help से charge होना start हो जाएगा here you can see that तो इसी तरीके से आप इस process का use कर सकते हैं दूसरे android mobile का use करके भी आप अपने realme 5s को charge कर सकते हैं लेकिन अगर आपके पास laptop नहीं है तो लेकिन एक बात मैं आपको यहाँ पे करना चाहतो इस process का use आप रोज पेसे पेसे मत करिएगा इससे आपके mobile के बैटरी पे negative impact पर सकता है लेकिन ऐसा कभी scenario हो गया जिससे में आपके बास mobile का charger नहीं है तो ऐसे cases में आप इस process का use कर सकते हैं तो यह थे top 5 tips that you can use with a realme 5s thanks for watching